यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ एडियम कुलू की अधिक्षता में हो रही होटलू की जाच को प्रशासन ने और जादा तेज कर दिया है हलाके मनाली होटलियर्ज एसोसियेशन ने जहां प्रशासन की सकारवाई पर अपतिर जताई है वहीं अंजीटी के सक्त रुख को देखते हुए प्रशासन भी अपनी और से जाच में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहता मनाली में प्रशासन की जाच कमेटी ने 25 कमरों से अधिक वाले करीब 91 होटलों की सूची अंजीटी को पहले ही सौपनी है जिस पर अस्ती होटलों की दिमार्केशन और दस्तावेजों की स्टेटस रिपोर्ट भी अंजीटी को सौपनी गई है ऐसे में अब इसके अलावा 30 अन्य होटलों की स्टेटस रिपोर्ट अंजीटी ने प्रशासन से 15 दिनों के भीतर मांगी है एडियम कुलो अक्षिर सूथ का कहना है कि प्रशासन की जांट कर और होटल मालिकों के दिक्कते एक बार फिर से मनाली में बढ़ने वाली है पहले भी इस तरीके का भ्यान चलाया गया था सरकार की ओर से जिसके बाद अब एक बार फिर से दिक्कतें बढ़ सकती है NGT में 16 जून को सुनवाई होगी और साथी इसी के साथ होटल मालिकों के दिक्कतें और ज्यादा बढ़ सकती है एक बार फिर से इस तरीके का भ्यान चलाया जाएगा 30 होटलों पर कारवाई की जा सकती है उनके दस्तावेज जल्द से जल्द सौपने के लिए कहा गया है और 15 ऐसे होटल हैं जिनके दस्तावेज जल्द से जल्द मांगे गए हैं होटल मालिकों के दिक्कतें अब बहुर जादा बढ़ सकती हैं पहले भी इस तरीकी का भियान सरकार की ओर से चुलाया गया था कि जो अव्याद तरीके से होटल चल रहे हैं उन्हें गिराया जा रहा था जिसके बाद अब एक बार फिर से ये जाच तेज कर दी गई है होटल मालिकों के दिक्कतें एक बार फिर से बढ़ने वाली है लओ झाहन आए से एक लाहरा है झाल झाल